नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों सारे रिजल्ट्स आ चुके हैं एंड कल के सेशन में निफ्टी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डे होने वाला है। देखिए निफ्टी के लिए मींस बाजार के लिए। अगर आप कल के सेशन में बाजार के लिए मेरे से ऐसे स्टॉक्स पूछें कि कल कौन से स्टॉक्स सबसे ज्यादा फोकस में रहेंगे, सबसे ज्यादा एक्शन में रहेंगे, जहां पे बड़ी बल्क ट्रेड होते हुए दिख सकते हैं, बड़ा मूवमेंटम हो, होता हुआ दिख सकता है एंड सबसे बड़ी बात जो रिटेल कैटेगरी है वहां पे खरीद बेच हैवी होगी, ऐसे स्टॉक मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। आपको कौन से स्टॉक्स लेने चाहिए अगर तेजी में हो तो भी, अगर इनकेस गिर जाए तो, एंड कौन से स्टॉक से दूर रहना है कल के सेशन में, बेशक गिरावट ही हो जाए, गिरने पे भी आपको नहीं खरीदना, वो स्टॉक्स भी बताऊंगा। इनकेस ऊपर भी आ जाए तो भी नहीं खरीदना। तो इन्हीं पे आज की वीडियो बेस्ड है एंड आज की मेरी लास्ट वीडियो। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाता हूं एंड स्टॉक्स के नाम शेयर करता हूं आप सभी के साथ। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड दोस्तों आप लोगों की काफ़ी क्वेरीज थी 5G stocks से रिलेटेड वीडियो के लिए, तो मैंने उस पर वीडियो बना दी, आप लोग मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। अच्छा अब स्टार्ट करें आज की वीडियो। तो यार दोस्तों इसको लाइक भी कर दो यार ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग से, रिलायंस स्टॉक से। फ्राइडे के सेशन में बाजार बंद होने के बाद इस शेयर ने अपने नतीजे पेश करे। नतीजे काफी अच्छे रहे, 50% से ज्यादा की ग्रोथ आप सभी ने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखी, लेकिन मुझे रिजल्ट्स पसंद नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि मार्केट का जो अनुमान था दोस्तों वो था लगभग 100% का जंप आएगा प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जिसके सामने मात्र 50% का ग्रोथ कंपनी ने क्लॉक करी। अगर आप नंबर पूछे तो 18,000 करोड़ का पैट ऑलमोस्ट कंपनी ने क्लॉक करा है एंड मार्केट का एस्टिमेट था 24,000 से 25,000 तक कंपनी प्रॉफिट पोस्ट कर सकती है। तो अब आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा गैप रह गया है यहाँ पे मार्केट के एस्टिमेट, मार्केट के अनुमान में एंड कंपनी के प्रॉफिट में। तो मुझे लगता है नेगेटिव रिएक्शन आ सकता है, बट इस स्टॉक में नेगेटिव रिएक्शन आता है तो वो एक निवेशक के लिए मौका होगा एंड एक ट्रेडर से मैं कहना चाहूंगा इस स्टॉक से दूर रहें। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक में पहला सपोर्ट लेवल 2440 का है। अगर आपके पास ऑलरेडी पोजीशन है, ट्रेडिंग व्यू है आपका, तो आप 2440 पे एसएल रख लें एंड होल्ड करें। वो ब्रेक होता है तो आप बेच दें, क्योंकि अगला सीधे टारगेट जो आएगा स्टॉक का वो 2400 एंड 2380 तक स्टॉक जा सकता है। अब एक निवेशक की बात करें इस स्टॉक में, तो अगर इनकेस 2440 ब्रेक होता है, 2400 या 2380 के पास आता है, तो वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगी खरीदारी करने की, तो वहां खरीदना चाहिए, वो मेरे हिसाब से बेस्ट लेवल होगा स्टॉक का। तो ये हो गई रिलायंस की बात। आगे बढ़ते हैं, दूसरे स्टॉक की बात करें तो अब बात करते हैं आईटी लीडर इंफोसिस के बारे में। इंफोसिस ने भी अभी अभी अपने नतीजे पेस्ट कर, पेश कर दिए हैं एंड मैंने आप सभी के साथ शेयर भी करे हैं। कंपनी के रिजल्ट्स अच्छे नहीं है दोस्तों प्रॉफिट के नंबर्स पे, लेकिन कंपनी की कमेंट्री बहुत स्ट्रांग है। विप्रो वाला हाल हुआ है डिक्टो, बट विप्रो वाला हाल हुआ नेक्स्ट डे स्टॉक में तेजी बनी, क्यों? क्योंकि आईटी Stocks तेज थे। लेकिन कल के सेशन में आईटी Stocks तेज हो ना हो वो कहने वाली बात है, लेकिन रिजल्ट्स के बारे में बात करूं तो नेगेटिव है, लेकिन कमेंट्री आगे के लिए अच्छी है। अब क्या करना है हमें, देखिए जो ट्रेडर है वो दूर रहे, लेकिन एक निवेशक अगर ये स्टॉक गिरता है तो आपके लिए इससे अच्छा मौका नहीं होगा। कंपनी कह रही है भाई गाइडेंस बढ़ा रही है रेवेन्यू का, आप ये देखिए कंपनी गाइडेंस बढ़ा रही है एंड जो प्रॉब्लम है वो समाप्त हो जाएंगे। एट्रिशन रेट हायर लेवल पे आ गया है मुझे लगता है, एंड कंपनी का भी हेड काउंट्स भी ज्यादा हो रहे हैं, हायर लेवल पे एट्रिशन है तो हेड काउंट्स भी ज्यादा है, बट लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत पॉजिटिव है एंड खरीदने के मौके ही ढूंढे नीचे गिरे तो। अब बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में। तो भाइयों आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से भी रिजल्ट्स पेश करे गए बैंकिंग स्टॉक की तरफ से, एंड जो रिजल्ट्स थे वो बहुत ही शानदार थे। कंपनी ने 50% की ग्रोथ क्लॉक करी है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, एंड मार्केट का अनुमान था ये करीब करीब 35-32% की प्रॉफिट ग्रोथ कहीं ना कहीं दिखाएगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जिसके सामने कंपनी ने 50% की ग्रोथ दिखाई। एंड आईसीआईसीआई बैंक अपने रिजल्ट्स पे शार्पली रिएक्ट करता है गैप अप ओपन होके। अब ये देखने वाली बात है कल कितना गैप अप होता है एंड होता भी है या नहीं होता। इनकेस होता है तो एक इन्वेस्टर के लिए तो देखिए लेवल मुझे 800 भी अच्छा नहीं लग रहा खरीदने के लिए, तो अगर गैप अप हो गया तो, तो मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं आएगा। लेकिन ये स्टॉक आप वॉच लिस्ट में लगा लो, जब भी नीचे मिले खरीदना है। एंड मैं आप साथ करीब करीब हर वीडियो में जहां भी मैंने आपके साथ शेयर करे इन्वेस्टमेंट आइडियाज, आईसीआईसीआई बैंक मेरी बेस्ट पिक था एंड अराउंड 690 700 पे आपको दबा के खरीदवाया है। चलिए अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं। एंड यहाँ पे दो Stocks हैं बैंकिंग है दोनों, ICI sorry IndusInd bank, sorry Kotak bank and Yes bank. अगर कोटक बैंक की बात करें तो इसके नतीजे मार्केट के अनुमान से कमजोर आए हैं। येस बैंक की बात करें तो बस कर रहा है एंड नंबर्स भी अच्छे हैं। अब देखने वाली बात है कि कैसा रिएक्ट करता है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप थी, मार्केट का कोई एस्टिमेट था नहीं तो मैं वो आपके साथ शेयर नहीं कर सकता। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डाउन है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 50% के लगभग की ग्रोथ है। तो आउटलुक देखते हैं कैसा होता है। बाकी रिजल्ट्स अच्छे ही हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरे हैं, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। अब कैसा रिएक्ट करेगा वो देखने वाली बात है। तो ये कुछ Stocks हैं जहां पे आपको नजर रखनी चाहिए। अब एक स्टॉक जिससे आपको दूरी बनानी चाहिए, जिसमें गलती से भी ना खरीदारी करें दोस्तों, चाहे गिर जाए या उठ जाए। स्टॉक का नाम है जे एस डब्ल्यू स्टील। ये स्टॉक बड़ी गिरावट के लिए तैयार होता हुआ दिख रहा है। बहुत ही ज्यादा खराब नंबर आया, 86% प्रॉफिट टैंक हो गया कंपनी का। एंड अगर आप पूछे कि 86% टैंक हो गया, 838 करोड़ पे प्रॉफिट आया एंड मार्केट का एस्टिमेट ऑलरेडी 1000 से 1800 करोड़ पे था। पांच हजार साढ़े पांच हजार करोड़ के मुकाबले कंपनी मार्केट अनुमान लगा रही थी भाई 1800 करोड़ तक तो प्रॉफिट दे ही दे, 1000 से 1800 के बीच में। लेकिन कंपनी ने 838 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करो। तो ये बहुत ही खराब नंबर है, तो इससे तो बिल्कुल ही दूर रहें। गिर जाए तो भी बिल्कुल बॉटम फिशिंग ना करें या फिर बाय ना करें, कुछ भी नहीं करना है, स्टॉक से दूर रहना है ट्रेडर को। और इन्वेस्टर पे अगर है तो आप कुछ कर नहीं सकते हो, बट मैं ये जरूर कहूंगा आपसे कि बॉटम फिशिंग ना करें। तो ये मेरी पूरी वीडियो होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.